आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ kaddu ki sabzi बिल्कुल हलवाई स्टाइल में, और ये हम bhandare wali kaddu ki sabzi बनाएंगे बिना लहसुन और प्याज के। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे kaddu ki sabzi बनाने के लिए मैंने लिया है एक कद्दू, स्मॉल बिल्कुल छोटे साइज़ का हम कद्दू लेंगे ना तो उसके अंदर बीज भी नहीं निकलेंगे और ऊपर से जो उसका छिलका होता है वो भी बहुत सॉफ्ट होगा। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से क्यूब्स में कट के इसको वॉश कर लेंगे और अब हम यहाँ पे एक मसाला बनाते हैं। वॉश करके हमने कद्दू को साइड में रखा है, तब तक एक मसाला बनाते हैं। तो मसाला बनाने के लिए मैंने लिया एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और यहाँ पे मैंने आधा चम्मच लिया हल्दी पाउडर। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी डाल के। आप यहाँ पे गर्म पानी का भी यूज़ कर सकते हैं जिससे कि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से फूल जाएंगे और जब हम अपनी ग्रेवी बनाएंगे तो हमारे मसाले बिल्कुल भी नहीं जलेंगे। तो उसके बाद हमने साइड में रखा है मसाला और एक पैन में लिया है थोड़ा सा हमें ऑयल डालना है यहाँ पे। उसके बाद में मैंने यहाँ पे डाला है एक तेज़पत्ता और दो लाल साबुत मिर्च। जब भी हमारे तेज़पत्ता और साबुत मिर्च जो है वो अच्छे से भुन जाएंगी तब उसके बाद में हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा, तो आधा चम्मच हमने यहाँ पे डाला है सौंफ और आधा चम्मच ही हमने यहाँ पे डाली है मेथी। मेथी दाना यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। उसके बाद में हम इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक कि थोड़ा कलर चेंज हो जाएगा। उसके बाद में जो हमने मसाले का पेस्ट बना के रखा था वो हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। ये मसाले में पानी डाल के रखने से ना जब हम मसाला डायरेक्टली ऑयल में डालेंगे तो वो जलेगा नहीं। और यहाँ पे जो गैस की फ्लेम है बिल्कुल लो होनी चाहिए, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा है तो आप गैस की फ्लेम को बंद भी कर सकते हैं। ये देखिए इसको लगातार अब चलाएंगे जिससे कि जो हमारा मसाला बिल्कुल भी नहीं नीचे लगे। अब यहाँ पे इसमें उबाल आ गया है तो अब इस कंडीशन में हम इसको इस स्टेज पर हम इसको एक बार चलाएंगे और उसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने वहाँ पे क्यूब्स में कद्दू को काट के रखा था। यहाँ पे मैंने वॉश करके कद्दू को डाला है। यहाँ पे कद्दू को ना हमेशा काटने के बाद में वॉश किया जाता है क्योंकि इसके अंदर से कुछ चिपचिपा सा निकलता है पदार्थ, जिस जिससे उसको वॉश करना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद में थोड़ा सा भूनने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे प्याज नमक। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच वाइट वाला नमक डाला है। उसके बाद में मैंने आधा चम्मच ही यहाँ पे काला नमक डाला है। इसमें काला नमक ज़रूर डालें, काला नमक डालने से ना कद्दू का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है साथ में। बाकी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। थोड़ी देर के लिए ढक के रखेंगे और बीच में चेक करते रहेंगे कि ये हमारा जो सब्जी है कहीं नीचे से लग तो नहीं रही है। उसके बाद में हम इसको मिक्स करेंगे। फिर हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि अब ये गला है कि नहीं गला है। हमें थोड़ा सा मतलब लगभग 80% जब हमारा ये कद्दू गल जाएगा उसके बाद में हमें इसमें मीठा डालना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से थोड़ा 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 गल गया, मतलब 80% तक ये हमारा कुक हो गया। उसके बाद में हमने यहाँ पे जैगरी डाल दी है। मैंने यहाँ पे क्रश करके दो जैगरी का यूज़ किया है, दो गुड़ का यूज़ किया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है आधा चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर बिल्कुल भी स्किप ना करें इस सब्जी में, इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। और आप चाहें तो जैगरी पाउडर या फिर शुगर पाउडर भी डाल सकते हैं। उसके बाद में देखिए हमने इसको थोड़ा मिक्स किया और फिर से ढक के रखा है हमने। यहाँ पे पाँच मिनट के लिए हम ढक के रखेंगे लो फ्लेम पे। और देखिए यहाँ पे बीच में एक बार चलाएंगे। अभी हमारा जो ये कद्दू है बिल्कुल भी आ, मतलब थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट हो गया है, लेकिन इसमें जो थोड़ा पानी है वो भी हमें पूरा सुखाना है इसको। देखिए थोड़ा सा अभी गल गया है लेकिन अभी थोड़ा बाकी है इसमें कुछ।
गलने से। तो अभी हम इसको ढक के रखेंगे फिर से और फिर से हम इसको देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा कद्दू है वो ऑलमोस्ट गल चुका है और बहुत ही बढ़िया एकदम कंसिस्टेंसी में आया है। आप चाहें तो इसको इसी तरीके से थोड़ा पतला भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको बिल्कुल सूखा कद्दू बनाना है तो आपको थोड़ी देर के लिए इसको इस तरीके से भूनना पड़ेगा, जिससे एकदम सूखा हो जाएगा। और देखिए कितनी बढ़िया कंसिस्टेंसी का हमारा कद्दू बना है, इतना ज़्यादा टेस्टी बना है ना कि मतलब देखते ही इसको एकदम खाने का मन करेगा। तो चलिए अब इसके सर्व कर लेते हैं। यहाँ पे प्लेटिंग कर लिया हमने और आप देखिए कितना अच्छा हमारा कद्दू बना है। आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी हिट कीजिएगा। And thanks for watching my video और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।